आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, Chemistry, Physics और BIOLOGY डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Friends आइए देखते हैं आज का हमारा क्या क्वेश्चन है। तो आज का हमारा क्वेश्चन है कि experimental verification of chromosomal theory of inheritance done by Thomas Hunt Morgan and his colleagues. ठीक है, तो बेसिकली हमें बताना है कि उन्होंने जो वर्क करा था, तो बेसिकली इन लोगों ने वर्क किस चीज़ के साथ करा था, मीन्स, उस चीज़ का नाम बताना है जिसके ऊपर बेसिकली उन्होंने वर्क करा with the chromosomal theory of inheritance. चार ऑप्शन हमें यहाँ पर दिए हुए हैं। पहला ऑप्शन है कि पी प्लांट से करा था, दूसरा ऑप्शन है स्वीट पी प्लांट, तीसरा ऑप्शन दिया है स्नैपड्रैगन के साथ, या फिर फोर्थ ऑप्शन दिया है ड्रोसोफिला के साथ। तो फ्रेंड्स अगर मैं आपको बताऊं कि chromosomal theory of inheritance जो कि Thomas Hunt Morgan और उनके कलीग ने जो वर्क किया था, उसके अंदर उन्होंने क्या ऑब्जर्व करा था। उन्होंने उसके अंदर सबसे पहली चीज़ की क्या ऑब्जर्व करा था, ये ऑब्जर्व करा था कि जब दो जीन्स होते हैं अंडर कंसिडरेशन, उन्होंने क्या करा था, दो जीन्स को लिया था उनकी कंसिडरेशन के अंदर। ठीक है, उसके अंदर उन्होंने क्या बोला था कि उनके एक्सपेरिमेंट्स में कि ये जो जीन्स हैं ये जीन्स इंडिपेंडेंटली सेग्रीगेट नहीं हो रहे हैं। ठीक है, इंडिपेंडेंटली सेग्रीगेट नहीं हो रहे हैं। और ये चीज़ उन्होंने कैसे बताई थी या फिर किस उससे बताया था उन्होंने, उन्होंने बताया था by the characters studied by Mendel. मतलब मेंडल ने जो कैरेक्टर, मेंडल जो साइंटिस्ट थे, उन्होंने जो कैरेक्टर स्टडी करे उसके अकॉर्डिंग क्या हो रहा था कि वो जीन्स इंडिपेंडेंटली सेग्रीगेट नहीं हो पा रहे थे। ठीक है, उसके बाद उन लोगों ने क्या करा, Thomas Hunt Morgan और उनके colleagues ने बहुत सारे वेरियस मतलब अलग-अलग तरह के डाई हाइब्रिड क्रॉस करे। दो तरह के क्रॉस होते हैं, एक होता है मोनोहाइब्रिड और एक होता है डाई हाइब्रिड। तो उन्होंने वेरियस अलग-अलग तरह के डाई हाइब्रिड क्रॉसेस करे, किसके अंदर करे, तो उन्होंने बेसिकली करे ड्रोसोफिला के अंदर। ठीक है, तो हमें क्वेश्चन में यही पूछा है कि किस, कौन सा ऐसा ऑर्गेनिज्म था जिसके थ्रू उन्होंने, अ, प्रैक्टिकल या फिर एक्सपेरिमेंट करा, तो उन्होंने बहुत सारे डाई हाइब्रिड क्रॉस करे ड्रोसोफिला के अंदर। ठीक है, और क्या करा उन्होंने, with the genes that were, कौन से जीन्स थे, जो सेक्स लिंक्ड जीन्स थे, उसके थ्रू करा उन्होंने। या फिर हम कह सकते हैं सेक्स लिंक्ड जीन्स मतलब कि वो जीन्स जो एक्स क्रोमोसोम्स पे प्रेजेंट थे, उसके साथ उन्होंने बहुत सारे डाई हाइब्रिड क्रॉस करे। तो हमें हमारा क्वेश्चन का आंसर मिल चुका है और वो है डी वाला, बाकी सारे ऑप्शंस इनकरेक्ट हैं। Thank you.
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।